तो भई अभी तक हमारे को लग रहा था कि डंकी इस बाउट फ्यू पीपल जो कि इंडिया से इंगलेंड जाना चाहते हैं डंकी मारके यानि की इलीगल इमिग्रेशन के प्रोसेस की थू लेकिन जब हम हॉल जाते हैं मूवी देखनी शुरू करते हैं तो पता चलता है कि कहा हैस्मुवी की रियालिटी मतलब मूवी अच्छी हे बूरी है देखने जानी जानी चाहे और मैंसको कितने स्टार दूंगा यह तो मैं आगे चल कि हापको बताऊनगा लेकिन सबसे पहले आखिरकार मिडिय हाय इस टाइम पर इसको कितने स्टार दे रहे हैं और एक कन्फू पठान जवान से अच्छी है दो हजार करोड बनता है उसके अलावा फैन्स मास्टर पीस है फाइव स्टार है अलग अलग रिव्यूज यहां पर फैन्स की भी निकल कर आ रहे हो फैन्स का क्रेज देखो एक बार अपनी स्क्रीन के उपर सिनिमा हॉल के बाहर हो या फिर सिनिम हॉल के अंदर की वीडियो आपको दिखाता हूं फैन्स अर गोइंग क्रेजी इंफैक्ट मैंने खुद एक्सपीरियंस किया फॉर्स डे फॉर्स शो में देखने गया था और मैंने कभी इस चीज़ को एक्सपीरियंस नहीं करा एक बंदा निकल करके आता है और नीचे लु यह मूवी की स्टोरी है लेकिन इससे भी बहुत ज्यादा स्टोरी है जब वह पहुंच जाते हैं तो उनकी क्या-क्या वहां सिच्वेशन हो जाती है क्या उनको कठिनाईयां फेस करनी पड़ती है यानिकी दिखाया गया है कि इंडिया छोड़कर बाहर जाना एक सपने के ले तो बहुत अच्छा है लेकिन जब एक्चुली में बंदा बहुत जाता है इमिग्रेशन चाहे जैसे भी ओ लीगली पहुंचे लीगली पहुंचे तो आखिरकार वहां कितनी प्रॉब्लम्स उसको फेस करनी पड़ती है वह बहुत अच्छे से यहां पर दिखाया गया अगर फर्स्टाफ के बारे में बात करूं तो फर्स्टाफ में कॉमेडी बहुत जादा भारी है और बहुत ही अच्छी कॉमेडी है यहां पर फर्स्टाफ में कुछ कुछ सीन्स में तो मुझे इतनी जादा हसी आई कि लिटरली आखों से आसू आने लग गया और यहां पर आखों पर आशु जो है बिल्कुल टपकने वाले होंगे आप समझ सकते हो कि कितिनी जादा emotional पर मूवी जाएगी इन फैक्ट अगर मैं बात करूं इस साल के बारे में तो इस साल अभी तक को यह आए ही नहीं थी जिसने या तो हमारे को बहुत अच्छे तरीके से हसाया हो या फिर पहली ऐसी मूवी है इस साल के अंदर जिसने ये दोनों काम perfectly यहां पर करें अब जैसे मैं बताया था पहले वी अपने वीडियो में डंकी के बारे में की राजु-हिराणी जो है अपने के उपर बहुत अच्छे से काम करते हैं और जब हमने इसके ट्रेलर ड्रॉप वन ड्रॉप टू ड्रॉप त्री देखे तभी भी हमने देखा कि बार-बार इंट्रड्यूस यहां पर किया जा रहा था यानि कि इनकी कॉमेडी करने का जो स्टाइल है वह आप समझ जाओगे और इनके छोटे-छोटे जोक्स पर भी आपको हसी आना शूरू हो जाएगी मुवी के मिड से पहले तक ऐसी आलत हो जाएगी मतलब काफी जादा इंडल्ज कर जाओगे एक छोटे-छोटे कारेक्टर के अंदर अब अगर बात करी जाए मुवी के ट्रेलर को देखकर हमने काफी स्पेकुलेशन लगा लिए थे कि विकी कॉशल का यहां पर कैमियो है और विकी कॉशल शायद यहां पर मढ़ जाएंगे इस सब चीज हमने ट्रेलर के अंदर देख ली थी और समझ भी ली थी इसी तरीके स स्टॉरी कुछ ना कुछ चलती है लेकिन विकी कॉशल का रोल बहुत जाधा क्रूशल है यहां पर क्योंकि वह असूसियेट करता है शारुक खान के करेक्टर से यह चीज़ को बहुत जादा हाइलाइटिट पॉइंट यहां पर बनाती है इंफाक्ट विकी कॉशल की जो आ इसके बारे में बात करी जाए तो तापसी पन्नु ने सही acting करी है मतलब बाकी की movies में उन्होंने जैसा act किया है आज तक उससे काफी better यहां पर acting करी है और वैसे तो movie देखने पहले मुझे लग रहा था काफी skeptical में था यहां पर कि यह तापसी पन्नु शारुक खान की chemistry की अच कोशिशे मेहनत भी करें अगर बात करें तो स्टोरी टेलिंग कमाल की थी मतलब राजु हिरानी की स्टोरी टेलिंग शुरू से ही बहुत जाद अच्छी रहे हैं चाहे मुन्ना भाई MBBS हो चाहे PK हो 3Dates हो मैंने पिछली वीडियो में यह भी कहा था कि उनकी मुवी उनकी स्टोरी टेलिंग ऐसी होती है कि उनकी मुवी काफी लंबे टाइम तक रिलेटेबल लगती है लोगों को यानि कि अगर आज भी आप मुन्ना भाई या पर 3Dates देखोगे तो आपको रिलेटेबल लगेगी काफी जादा अच्छे से जोड़ा यहाँ पर गया है और जहां पर आक्शन सीक्वेंस रिक्वाइट थे वहीं वहीं आक्शन सीक्वेंस डाले गए हैं काफी रियलिस्टिक किसम का यहाँ पर आक्शन डाला गया यानि कि बहुत सूपरफिश्चिल ओवर देखने को नहीं म पाड़ दी इस तरीके का मासी एक्शन है तो यह मूवी देखने मत जाना क्योंकि यह मूवी जो है यह आपको कुछ चीजों पर सोचने में मजबूर करें और कई जगाओं पर आपको सच में बहुत अच्छे तरीके से इंटरें करेंगी आपके इमोशन को सही तरीके से प् इसके लाव अगर सिनेमेटोग्रफी की बात करी जाए तो वह भी काफी अच्छे से करी गई और काफी अच्छी कलरफुल मूवी आपको शुरुआत से देखने को यहां पर मिलेगी जैसे की ट्रेलर के अंदर भी देखा था अगर कौन की यहां पर मैं बात करूं तो अपटी लगेगी लेकिन उसके अलावा जो उनके बुढ़े होने की अक्टिंग है वह काफी जादा एप्ट है इसके साथ मुझे यह लगा कि सेकेंड हाफ में थोड़ी सी कॉमेडी और जादा यहां पर हो सकती थी क्योंकि फर्स्ट आफ में कॉमेडी का बहुत तगड़ा दोस दिया गया था और वो मुझे लग रहा था कि थोड़ा सा कंटेन्यूड होना चाहिए था इमोशन के साथ साथ कॉमेडी अगर होती तो और जादा सेकेंड आफ में मजा आता अब बेस्ट पार्ट ऑफ फिल्म की में यहां पर बात करूं तो यही है कि इस फिल्म की स्ट दे रहे हैं इसको फैंस जो है वो इसको ब्लॉक बॉस्टर मास्टर पीज भी कह रहे हैं मैं यहां पर इस मुवी को फोर स्टार्स तो अटलीस देना ही चाहूंगा क्योंकि सबसे बड़ी चीज यहां पर यह कि शारुक खान एक बहुत तगड़ा रिस्क लिया है वो जानत सटाइल आक्टर हैं और किसी दे तरीके की स्कृट्ट हो चाहे मासी स्क्रिप्ट हो या फिर एक इंटलेक्च्वल डंकी टाइप की स्कृट हो दोनों कोई बहुत अच्छे तरीके से कैरी कर सकते है इंफाक्ट शारुक खान इहां पर इस बात को भी फिरसे रिगेस्टबी अगर आपने मूवी देख लिए तो आपका क्या रियाक्शन है आप इसको कितने स्टार देंगे हो सकता है बहुत सारे लोग इसको पसंद ना करें लेकिन अगें अगर आप मासी मूवी एक्सपेक्टेशन रख रहे थे इससे तो इसमें मूवी मेकर की गलती नहीं है सच में यहां पर आपकी गलती है क्योंकि यह एक मासी मूवी थी नहीं और इसको इस तरीके से पिछ ही नहीं करा गया था शुरुआत से इसको शुरुआत से दिखाये गया था कि यहां पर स्क्र लेलर के अंदर ही मिल गए थे स्पोईलर के साथ वाली वीडियो आने वाले टाइम में आगी क्योंकि ये मूवी जो है इस आल्सो वर्थ डिस्कसिंग जैसे कि जवान ती जवान में एक सोशल मेसेज था इसके अंदर भी सोशल मेसेज वाली चीजे मुझे पर्सनली बहुत ज झाल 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